फाइनली Israel ने अमेरिका को एक डॉक्यूमेंट सौंपा जिसमें Lebanon में युद्ध समाप्त करने की अपनी शर्तें रखी हैं। इनमें प्रमुख रूप से इजरायली सेना को Lebanon बॉर्डर पर हिजबुल्लाह को पुनः रीआर्म और मिलिट्री इंफ्रास्ट्रक्चर को रीबिल्ड करने से रोकने के लिए सक्रिय निगरानी का अधिकार देने की मांग शामिल है। इसके साथ ही Israel ने अपनी एयरफोर्स को Lebanon के एयर स्पेस में स्वतंत्र रूप से ऑपरेशन करने की अनुमति मांगी है, जिस पर एक अमेरिकी अधिकारी ने कहा कि इन शर्तों को Lebanon और इंटरनेशनल कम्युनिटी द्वारा स्वीकार किए जाने की संभावना बहुत कम है। याह्या सिनवर के मारे जाने के बाद कुछ थोड़े से सकारात्मक संकेत जरूर मिले हैं, जहां Israel ने गाजा में पर्चे गिराते हुए ये मैसेज भेजा कि जो कोई भी हथियार डालकर इजरायली बंधकों को सौंपेगा उसे छोड़ दिया जाएगा और उसे शांति से रहने की अनुमति दी जाएगी। जबकि हमास के गाजा डेप्यूटी चीफ ने साफ कर दिया कि जब तक Israel गाजा से अपनी सेना नहीं हटाता और आक्रमण बंद नहीं करता तब तक वो बंधकों को रिहा नहीं करेंगे। इन my opinion अब इस युद्ध का अंत बेहद जरूरी हो गया है। देश में करोड़पतियों की संख्या में जोरदार इजाफा हुआ है। हाँ दोस्तों, पिछले 10 साल में करोड़पति इनकम टैक्स पेयर्स की संख्या में पांच गुना वृद्धि हुई है। असेसमेंट ईयर 2013-14 में केवल चौवालीस हजार अठहत्तर लोगों ने अपनी इनकम एक करोड़ या उससे अधिक बताई थी, जबकि 2023-24 में यह संख्या बढ़कर लगभग 2.3 लाख हो गई है। 2023-24 में एक करोड़ से अधिक आय घोषित करने वाले लोगों में से अराउंड 52% सैलरीड इंडिविजुअल्स थे, जबकि 2022-23 में ये हिस्सा 49.2%, वहीं 2013-14 में ये 51% था। इस मामूली बदलाव से एक्सपर्ट्स मानते हैं कि ये वृद्धि मुख्य रूप से व्यवसायियों की बढ़ती संख्या की ओर इशारा करता है। फॉर एग्जाम्पल 500 करोड़ से अधिक आय घोषित करने वाले 23 लोगों में से कोई भी सैलरीड इंडिविजुअल्स नहीं है, जबकि 100 से 500 करोड़ रुपए की इनकम कैटेगरी में दो सौ बासठ लोगों में से केवल 19 सैलरीड कर्मचारी हैं। ये increment higher income, higher number of business people और बेहतर टैक्स कंप्लायंस को दर्शाता है। जैसे ही starch, चाहे वो उबले हुए चावल, फ्रेंच फ्राइज या मोमोज के रूप में हमारे मुंह में जाता है, सलाइवा में मौजूद एक एंजाइम इसे तोड़ना शुरू कर देता है। इस एंजाइम को एमिलेस कहते हैं, जो कि human evolution में बहुत महत्वपूर्ण था। इसी एंजाइम की वजह से इंसानों को बदलते फूड सप्लाई के हिसाब से खुद को ढालने में मदद मिली। रिसेंट स्टडी ये बताती है कि हमारे पूर्वजों ने दो खास मौकों पर अधिक एमिलेस जीन्स कैरी करना शुरू किया। पहला मौका कई हजार साल पहले आया, शायद आग की खोज के बाद, because खाना पकाना शुरू करने से पहले मनुष्य शायद starch वाले पौधों का सेवन नहीं करते थे क्योंकि उन्हें चबाना और पचाना कठिन होता था। और दूसरा बड़ा बदलाव सिर्फ करीब बारह हजार साल पहले एग्रीकल्चरल रेवोल्यूशन के बाद आया, जब बहुत सी सोसाइटीज ने गेहूं, जौ और आलू जैसे starch युक्त खाद्य पदार्थों सहित फसलों को उगाना शुरू किया। कई एक्सपर्ट्स ने यह अनुमान लगाया है कि आज जो लोगों में एमिलेज जीन्स कम है वे डायबिटीज जैसी बीमारियों के प्रति अधिक संवेदनशील हो सकते हैं।